ग्यान्यग्य में आपका स्वागत है। ग्यान्यग्य की नई वीडियोस की जानकारी के लिए वीडियो के नाम के नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन की सहाथा से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है, तो उसे लाइक करें और उसे अने लोगों के साथ शेयर करें। Windows 10 के इस अध्याय में आज आप Windows 10 का परिचय प्राप्त करेंगे। Computer के गतिविधियों को अच्छी तरह से संचालित करने के लिए, चलाने के लिए, विभिन ओपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं। उनी में से एक ओपरेटिंग सिस्टम है, Microsoft का Windows 10. अगर आपने पहले भी computer पर काम किया है, तो computer के बारे में, mouse, keyboard, इत्यादी के बारे में, basic जानकारी आपको होगी ही। पर यदि आप Windows 10 से ही computer पर पहली बार काम करना शुरू कर रहे हैं, तो computer की basic जानकारी के लिए, आप ग्यानियगी की playlist, basic information about computer देख सकते हैं। इसकी link इस वीडियो के नीचे दी गई है। आई आप देखते हैं कि Windows 10 पर किस तरह से कारे किया जाता है। जैसे ही हम अपना computer on करते हैं, ये screen आती है, इसे कहते हैं desktop और नीचे जो black color की पटी नजर आ रही है, इसे कहते हैं task bar और desktop पर left side में आप कुछ images देख सकते हैं, ये कहलाते हैं icons आई अब हम देखते हैं कि किस तरह से हम programs को open कर सकते हैं। यहां नीचे task bar में left hand corner पर start button है, उस पर click करते ही आपको यहां पर कुछ options दिखाई देंगे, यहां left side में उपर की तरफ most used लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि यहां आपको वो programs या apps नजर आएंगे जिन पर आप अकसर काम करते हैं। यदि आपको सभी programs या apps देखना हो तो यहां all apps पर click करें। यहां पर सारी apps alphabetical order में आ गई हैं। यहां पर scroll bar है जिसकी मदद से आप सारी apps scroll करके देख सकते हैं। वापस जाने के लिए back button पर click करेंगे। मान लिजिए कि हमें कोई app यानि कोई program या कोई file इत्यादी जो कि हमारे system में है उसे ढूणना है। तो उसके लिए यहां नीचे start button के पास में एक search का option है। वहां पर उस app या file का नाम type कर देंगे। मान लिजिए हमको notepad app धोननी है। तो वह हम यहां पर type कर देंगे और यह देखे टाइप करते ही सबसे उपर यह notepad app नजर आ रही है। इस पर click करके हम इसे यहां से खोल सकते हैं। Windows 10 में भी notepad उसी तरह काम करता है जैसे Windows XP में। इसके सायता से आप cut, copy, paste, save आधी basic options का उपयोग सीख सकते हैं। इसके बारे में detail में जानने के लिए आप ज्यान यगे की playlist Basic Information About Computer के अंतरगत notepad से संबंदित videos देख सकते हैं। इतना ही नहीं, यदि इंटरनेट पर भी आप कुछ सर्च करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। बस दियान रहे कि उस समय आपके सिस्टम पर इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। चलिए हम सर्च वाले option में टाइप कर देते हैं। और आप एंटरप्रेस करेंगे, यह देखिए, यह एक ओनलाइन पेज उपन हो गया है, जिसमें हाउ टू मेक केक से रिलेटेड रिजल्ट्स आ गये हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, फाइल एक्स्प्लूरर का उप्शन है। इसकी सहायता से हम हमारी फाइल या फॉल्डर को यहीं से उपन कर सकते हैं। इसके corner arrow पर क्लिक करने पर आप यहाँ देख सकते हैं, यह लिस्ट आ जाती है। इसमें desktop, document, download, pictures यह पहले से ही pinned है। और नीचे frequent में आप कुछ और folders देख सकते हैं, जो हम frequently यूज कर सकते हैं। यहाँ पर यह जो दो है desktop और cursors, यह दो folder हैं। Windows XP में folder की image अलग थी और Windows 10 में यह अलग नजर आ रही है। बाकी features Windows XP के जैसे ही हैं। जैसे की folder बनाना, folder, cut, copy, paste करना, rename करना, इत्यादी। इनके बारे में और जानने के लिए आप ज्यानियगे की playlist, basic information about computer के अंतरगत, folder से संबंधित वीडियो देख सकते हैं। अब नीचे आप देख सकते हैं, settings को option है। यहां पर यह देखिए, सारे options बहुती सरल तरीके से दिये हुए हैं। आपको system से related चीज़ें, display, notifications, apps, इन सब से related अगर कोई changes करना हैं या कुछ setting करना हो तो आप यहां से कर सकते हैं। devices से जुड़ी setting करनी हो तो वो यहां से कर सकते हैं। ऐसे हर चीज़ के लिए यह अलग-अलग options दिये हुए हैं। पर यदि आप windows का पुराना option, control panel ही खुलना चाहते हैं, तो उसके लिए start button पर right click करें। यह देखें यहां पर control panel का option है, इस पर click करके इसे यहां से खुल सकते हैं। अब settings के नीचे power का option है, इस पर click करेंगे तो यह तीन तरह के options आपको दिखेंगे। यदि आपको थोड़ी देर के लिए computer इस्तेमाल नहीं करना है, तो आप इसे sleep mode पर डाल सकते हैं। उसके लिए sleep पर click करें। उसके नीचे shutdown का option, computer बंद करने के लिए होता है। और सबसे नीचे restart वाला जो option है, उसे आप तब use कर सकते हैं, जब system hang होने की वज़र से या किसी और वज़र से आपको computer फिर से start करना हो। अब यहां right side में display में life at glance है, यह windows 8 का छोटा सा हिस्सा है, windows 8 में पूरी screen पर यही display होता है, पर windows 10 को user friendly बनाने के लिए इसे सरल बनाया गया है। Life at a glance में आप यहां देख सकते हैं कुछ useful apps हैं, जैसे calendar, mail, weather, इत्यादी और नीचे कुछ latest games भी हैं, जिनने आप यहीं से click करके देख सकते हैं। यहां पर यह जो displayed boxes आपको नजर आ रहे हैं, इनको आप यहां से unpin कर सकते हैं, याने हटा सकते हैं, यहां पर और apps एड कर सकते हैं, इनका size बदल सकते हैं, और इन सब के बारे में विस्तरज जानकारी हम आपको आगे के videos में देंगे। हम इस start menu को उपर और side से click और drag करके और बड़ा भी कर सकते हैं, कि देखें, आप इसको जितना बड़ा करना चाहें, उतना बड़ा कर सकते हैं। हम मया लोग जाल जात विस्तरज न सकते हैं, आपोरी काशर